आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग मध्य प्रदेश के जो गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं उन्हें ध्यान में रखते हुए मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की कई क्लासें ली जा चुकी हैं। और इसी तरह से आप देखें कि उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान को भी कवर किया जा चुका है। बहुत सारी क्लासें हम लोगों ने ले ली हैं और प्लेलिस्ट सूची में जाएंगे तो आप लोगों को काफ़ी मटेरियल मिल जाएगा आपको। आप में से कई लोगों की ये भी मांग है कि हमें बाकी राज्यों में भी बात करनी चाहिए और इसी क्रम में आज हम लोग हरियाणा के बारे में बात करने वाले हैं। हरियाणा के बारे में हम लोग कुछ जानने वाले हैं और हरियाणा सामान्य ज्ञान के नाम से आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना दी जाएगी, उसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी क्रम से, याद रखिएगा। और एक क्लास आप देखेंगे, जो भी क्लासें रहेंगी आपकी, ये जो हरियाणा में एग्जाम होते रहते हैं ना, उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगी। और बाकी जो एग्जाम होते हैं उनमें भी आप देखते हैं कि हरियाणा से क्वेश्चंस पूछ लेता है, तो उनके लिए भी महत्वपूर्ण रहेंगी। सबसे पहले भारत का ये map दिखाई दे रहा है आपको, इसमें हरियाणा को आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद आगे की हम लोग बात करते हैं। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें हरियाणा आपको दिखाई दे रहा होगा। और हरियाणा की राजधानी अगर आप देखें तो चंडीगढ़ है। क्या है? चंडीगढ़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे इसे राज्य कब बनाया गया था? 1 नवंबर 1966 में इसे राज्य बनाया गया था। और अभी वर्तमान में 22 जिला देखने को मिलेंगे, 22। और ये बढ़ते रहते हैं, तो इसमें कोई ज़्यादा परेशान नहीं होना है। जब भी आप लोग एग्जाम देने जा रहे हो उस समय आप लोग देख लिया करिएगा। यहाँ आप देखें कि, कि आपको विधानसभा में 90 सीटें देखने को मिलेंगी। कितनी? 90 सीटें हैं विधानसभा में। राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 10 सीटें देखने को मिलेंगी। अगर हम लोग इसके क्षेत्रफल की बात करें हरियाणा की, तो आप देखेंगे 44,212 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका क्या? हरियाणा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ की प्रतीक देखें तो आप देखेंगे प्राणी की बात करें तो आप देखेंगे कि काला हिरन है, चिड़िया देखें तो ब्लैक फैंकोलिन है, फूल देखें तो कमल का फूल है, पेड़ देखें अगर हम लोग हरियाणा का तो पीपल देखने को आपको मिलेगा राज्य वृक्ष। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इससे लगे हुए अगर आप राज्य देखें तो पहले आप देखिए कि आपका पंजाब हो गया, क्या हो गया? पंजाब हो गया। और यहीं आप लोगों को हिमाचल प्रदेश देखने को मिलेगा। उसके बाद आप देखिए राजस्थान आ जाइए, राजस्थान से भी इसकी सीमा लगती है, उत्तर प्रदेश से भी इसकी सीमा लगती है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जो दिल्ली है ना आपका केंद्र शासित प्रदेश, राष्ट्रीय राजधानी भी दिल्ली है, इसे तीन तरफ से हरियाणा घेरता है, उत्तर, पश्चिम और दक्षिण से, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, कई बार आप देखते हैं कि पूछ लेता है कि इस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है, इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लेता है। अगर आप लोग देखिए एक नॉर्मल जानकारी रखेंगे map के बारे में तो मुझे लगता है बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर आप लोग दे सकते हैं। बहुत ही साधारण क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
अब हम लोग हरियाणा के कुछ जो मेले हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि इनसे पूछ लेता है कि ये मेला कहाँ होता है या किस जिले में होता है, ठीक है। तो आप देखेंगे पंचकूला में लगने वाले मेले देख लीजिए आप लोग। ये हेरिटेज मेला हो गया, बैसाखी का मेला भी पंचकूला में लगता है, मैंगो फेस्टिवल पिंजौर, ये आप देखिए ये भी आपका पंचकूला में ही लगता है। काली माई का मेला ये भी आपको पंचकूला में जिले में देखने को मिलेगा, ठीक है। वहीं अगर हम लोग करनाल में देखें लगने वाले प्रमुख मेले कौन कौन से हैं, बाबा सिमरन दास का मेला, छड़ियों का मेला, गोगा नवमी का मेला आपको करनाल में देखने को मिलेगा। और आप देखेंगे यमुना नगर में लगने वाले प्रमुख मेले, कपाल मोचन का मेला, क्या कपाल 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 मोचन का मेला। और वहीं कैथल में अगर आप देखें तो फल्गु का मेला लगता है कैथल में, वामन द्वासी का मेला लगता है, पुंडरीक का मेला भी ये आपका लगता है। अंबाला में अगर लगने वाले प्रमुख मेले देखें तो बावन द्वादशी का मेला, तीज का मेला, दुर्गाष्टमी का मेला, शिव चौदस का मेला ये आपको अंबाला में देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन आप देखते हैं कि आपका एक, आप देखते होंगे कि एक लाइन में क्वेश्चन दे देता है कि ये मेला कहाँ लगता है, नीचे आपको चार ऑप्शन दे देता है। इस तरह के क्वेश्चन हर जगह पूछे जाते हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिए। अंबाला में चार मेले, एक बावन द्वादशी का मेला, तीज का मेला, दुर्गाष्टमी का मेला और शिव चौदस, ठीक है। और पानीपत में लगने वाले मेले देखें तो आप देखिए कलंदर की मजार का मेला, पाथरी माता का मेला आप लोगों को देखने को मिलेगा। कुरुक्षेत्र में लगने वाले प्रमुख मेले देखें तो पेहुआ का मेला और सोमवती अमावस्या को, महावीर जयंती उत्सव, सूर्य ग्रहण स्नान मेला भी आपका कुरुक्षेत्र में लगता है। ये फतेहाबाद में लगने वाले प्रमुख मेले देखें तो डिंगसरा का मेला ये आपको फतेहाबाद में देखने को मिलेगा। सोनीपत में लगने वाले प्रमुख मेले सतकुंभा का मेला, नवरात्रि का मेला, डेरा बाबा नग्ननाथ का मेला आपको देखने को मिलेगा, सोनीपत में देखने को मिलेगा। महेंद्रगढ़ में लगने वाले प्रमुख मेले हनुमान जी का मेला लगता है, बाबा केसरिया का मेला भी लगता है, डोसी की पहाड़ी का मेला भी आपको महेंद्रगढ़ में देखने को मिलेगा। और सिरसा में आप देखेंगे, सिरसा में लगने वाले प्रमुख मेले डेरा बाबा भोमन शाह का जी का मेला, रामदेव जी का मेला, राधा स्वामी जी का मेला आपको सिरसा में देखने को मिलेगा। हिसार में लगने वाले प्रमुख मेले देखें हिसार में तो महाराजा अग्रसेन जयंती, दादा गौरी का मेला, भगवान शिव का मेला, जन्माष्टमी का मेला ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। फरीदाबाद में लगने वाले प्रमुख मेले देख लीजिए, कहाँ? फरीदाबाद में सूरज कुंड मेला हो गया, बलदेव छठ का मेला हो गया, फुलडोर का मेला हो गया, कनुआ का मेला हो गया, दादा उदास दास का मेला हो गया, कालका का मेला हो गया, ये फरीदाबाद में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। गुरुग्राम में लगने वाले प्रमुख मेले देखें तो भगत पूरनमल भगत पूरनमल का मेला, बूढ़ी तीज का मेला, शीतला माता का मेला, नांग पूजा, बुद्धो माता का मेला ये आपको गुरुग्राम में देखने को मिलेंगे, ठीक है।
रोहतक में लगने वाले प्रमुख मेले देख लीजिए। बाबा जमुना नाथ का मेला आपका रोहतक में लगता है, बाबा मस्तान नाथ का मेला आपका रोहतक में लगता है, दशहरा उत्सव भी मेला आपका कहाँ? रोहतक में लगता है। रेवाड़ी में लगने वाले प्रमुख मेले, ये बसंत पंचमी का मेला हो गया, पीर बाबा का मेला हो गया, सूरजगिरी महाराज का मेला हो गया, श्याम छड़ी का मेला हो गया, ये रेवाड़ी में लगते हैं। झज्जर में लगने वाले प्रमुख मेले, ये माता भीमेश्वरी देवी का मेला हो गया, श्री श्याम जी का मेला हो गया, ये झज्जर में आपको देखने को मिलेंगे। भिवानी में लगने वाले प्रमुख मेले, बाबा खोड़े वाला का मेला, मुंगीपा का मेला, ये भिवानी में देखने को मिलेंगे आप लोगों को। पूर्णमासी का मेला, ये भी आपको भिवानी में देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ मेले हो गए जिनसे आप देखिए क्वेश्चंस परीक्षाओं में आते रहते हैं। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिएगा, आप लोगों को मालूम ही चल जाएगा कि कहाँ से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। देखिए जब भी आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं खासकर, तो उसका सिलेबस, उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर आप लोगों को अच्छे से देखना चाहिए, ठीक है। चलिए अगली क्लास में किसी इसी ही तरह की हरियाणा की किसी टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे, ठीक है।